जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा होती है, तो चलिए आज सुनते हैं माँ चंद्रघंटा की कथा। जय माँ अंबिका भवानी। तीसरे नवरात्रि के तीसरे दिन माँ दुर्गा के तीसरे स्वरूप चंद्रघंटा को समर्पित है। माँ चंद्रघंटा का स्वरूप शांतिदायक और कल्याणकारी माना जाता है। इनके माथे पर अर्धचंद्र का आकार चिन्हित होता है, जिस कारण इन्हें चंद्रघंटा कहा जाता है। माँ चंद्रघंटा के शरीर का रंग स्वर्ण की तरह चमकीला है और इनके दस हाथ है, जो कि खड्ग और अन्य अस्त्र शस्त्र से विभूषित हैं। सिंह पर सवार माँ चंद्रघंटा की मुद्रा युद्ध के लिए उद्यत करने की है। इनकी पूजा करने से न सिर्फ घर पर सुख और समृद्धि आती है, बल्कि रोगों से भी मुक्ति मिलती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार माँ दुर्गा ने माँ चंद्रघंटा का रूप तब धारण किया था जब दैत्यों का आतंक स्वर्ग पर बढ़ने लगा था। महिषासुर का आतंक और भयंकर युद्ध देवताओं से चल रहा था, क्योंकि महिषासुर देवराज इंद्र का सिंहासन प्राप्त करना चाहता था और स्वर्गलोक पर अपना आधिपत्य जमाना चाहता था। जब देवताओं को इसका पता चला तो सभी परेशान हो गए और भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश के पास पहुंचे। त्रिदेवों ने देवताओं की बात सुनी और क्रोध प्रकट किया। कहा जाता है कि इसी क्रोध से त्रिदेवों के मुख से एक ऊर्जा निकली और इसी ऊर्जा से एक देवी अवतरित हुई, जिनका नाम चंद्रघंटा है। उन देवी को भगवान शंकर ने अपना त्रिशूल, विष्णु जी ने अपना चक्र, इंद्र ने अपना घंटा, सूर्य ने अपना तेज और तलवार और सिंह प्रदान किया। इसके बाद माँ चंद्रघंटा ने महिषासुर का वध कर देवताओं और स्वर्ग लोक की रक्षा की। जय माँ चंद्रघंटा।